नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Crescent EDUCATION CLASSES में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे और अच्छी प्रिपरेशन आपकी स्टार्ट हो गई होगी। हमारी भी दोस्तों विशेष सीरीज शुरू हो चुकी है जिसमें अभी तक हमने सेवन क्लासेस ली हैं। आज हम दोस्तों पढ़ेंगे शैक्षिक विचारक और उनकी शैक्षणिक अवधारणाओं के बारे में, educational thinker and their pedagogical concept. इसमें पहले एजुकेशनल थिंकर हैं दोस्तों रूसो। तो रूसो की क्या शैक्षिक अवधारणाएं हैं, इनके द्वारा शिक्षा के प्रति क्या-क्या दृष्टिकोण प्रस्तुत किए गए हैं, इसके बारे में दोस्तों आज हम जानेंगे। तो अभी तक अगर आपने इससे प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी तो जरूर देख लेना, आपके काफी काम आने वाली है। academic aptitude की दोस्तों हमारी सीरीज चल रही है जिसमें हम आपको topic wise theoretical classes provide करवा रहे हैं। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं शैक्षिक विचारक और उनकी शैक्षणिक अवधारणाएं। इसके क्रम में जो पहले शैक्षिक विचारक हैं वो है रूसो। सबसे पहले हम जानेंगे कि रूसो आखिरकार कौन थे। इनका फुल नेम था दोस्तों जीन जैक्स रूसो। एक महान शिक्षा सुधारक थे, समाज सुधारक, युग प्रवर्तक, राजनीतिक आधुनिक प्रजातंत्र के जनक और प्रगतिवादी के रूप में दोस्तों इनको जाना जाता है। तो बेसिकली दोस्तों जो जीन जैक्स रूसो थे ये आपके ग्रेट एजुकेशनल रिफॉर्मर थे, सोशल रिफॉर्मर थे, पायनियर थे, father of political modern democracy और बेसिकली दोस्तों ये आपके नेचुरलिस्ट थे, यानी कि प्रकृतिवादी के रूप में बेसिकली इनको दोस्तों जाना जाता है। Father of political modern democracy दोस्तों उस समय की जो उस समय की राजनीतिक व्यवस्था थी, शासन व्यवस्था थी दोस्तों, इन्होंने इसका भरपूर विरोध किया था। तो इसलिए दोस्तों इनको father of political modern democracy बनाया जाता है। जो आधुनिक जो प्रजातंत्र है उसका जनक दोस्तों इनको माना जाता है, ठीक है ना। इन्होंने प्रकृतिवाद को शिक्षा का आधार बनाया। रूसो ने नेचुरलिज्म को बेसिस बनाया एजुकेशन का। अब पहले इनके जीवन परिचय के बारे में जानते हैं। इनका जन्म 25 जून 1712 ईस्वी को यूरोप के जिनेवा नगर में हुआ था। जन्म के समय में ही दोस्तों इनकी माता का देहांत हो गया और उसके बाद इनका लालन पालन इनकी चाची के द्वारा किया गया। इनके पिता घड़ी बनाने वाले कारीगर थे। इसके बाद इनकी रचनाओं के बारे में जानेंगे दोस्तों। 1750 ईस्वी तक जो रूसो की रचनाएं हैं ये दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है, इससे संबंधित आपके प्रश्न आ सकते हैं। सबसे पहली जो रचना है दोस्तों वो है the discourse of arts and science. The discourse of arts and science, it is made by Rousseau. The original origin of inequality among men, the origin of inequality among the men. तो दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट ये बुक है, इसके बारे में भी दोस्तों आपने याद रखना है। इसके अलावा थी the new Heloise, the new Heloise ये रूसो की इंपॉर्टेंट दोस्तों रचना है। इसके अलावा दोस्तों दो इंपॉर्टेंट रचनाएं जिनके बारे में बिल्कुल ध्यान रखेंगे, उसके अलावा उसको हमने यहाँ पर स्पेशली मेंशन भी किया है दोस्तों। ये थी social contract, the social contract. उस समय के दोस्तों जो सामाजिक और राजनीतिक विचार इन्होंने प्रकट करते हुए इन्होंने वहां पर जो व्यक्तिगत दासता है यानी कि जो स्लेवरी है इसका दोस्तों इन्होंने विरोध किया था। तो opposition to personal slavery while expressing social and political view. इसके अलावा तत्कालीन समाज और राजनीति की इन्होंने व्याख्या की थी, explanation of contemporary society and politics. Okay, इसके बाद दोस्तों इनकी एक महत्वपूर्ण बुक है जिसका नाम है एमिल, जो कि दोस्तों आपकी शिक्षा के प्रति इनके दृष्टिकोण को बताती है। शिक्षा के संबंधी विचारों से दोस्तों युक्त है, क्रांतिकारी शिक्षा संबंधी विचारों से युक्त, with the revolutionary educational idea. और दोस्तों इन्होंने बालक की विकास की विभिन्न अवस्थाओं व शिक्षा संबंधी प्रावधानों पर यहाँ पर प्रकाश डाला है। हम दोस्तों जानते हैं कि बालक के विकास की विभिन्न अवस्थाएं होती हैं, जैसे कि शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, है ना। तो इन अवस्थाओं के अकॉर्डिंग ही दोस्तों इन्होंने शिक्षा संबंधी प्रावधान है यहाँ पर दोस्तों इनमें इन्होंने प्रकाश डाला है। तो एमिल दोस्तों इनकी बहुत इंपॉर्टेंट रचना है। अब बात करेंगे दोस्तों कि इनके जो इनके फिलोसॉफिकल थॉट्स हैं वो क्या हैं, यानी कि इनके दार्शनिक विचार क्या हैं। ये मानते हैं कि दोस्तों मानव जीवन को सुखी बनाने का विचार पूर्ण रूप से प्रकृतिवादी है, वे किसी अंतिम उद्देश्य को नहीं मानते हैं। यानी कि पूरी तरह से अगर मानव जीवन को सुखी बनाना है तो प्रकृति के नियमों को फॉलो करना पड़ेगा और ये किसी जीवन के अंतिम उद्देश्य या अल्टीमेट रियलिटी या अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव को नहीं मानते हैं, जैसे कि आदर्शवादी मानते हैं। तो अगर मानव जीवन को सुखी बनाना है तो उसको प्रकृति के नियमों का पालन करना पड़ेगा। इसके अलावा किसी भी दार्शनिक या किसी भी दर्शन को डिफाइन करने के तीन फील्ड होते हैं, तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, आचार्य एवं मूल्य मीमांसा। उसके बारे में भी दोस्तों हम जानेंगे। तो देखिए इनकी तत्व मीमांसा क्या कहती है, मेटाफिजिक्स क्या कहती है। ईश्वर एवं आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार किया गया, बट इन्होंने पादरियों का विरोध किया। तो acceptance of existence of God and soul and opposition of priest. तो आप देख सकते हैं कि दोस्तों इन्होंने जो पादरी हैं उनका तो विरोध किया, लेकिन ईश्वर और आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार किया। इसके अलावा ज्ञान मीमांसा यानी कि एपिस्टेमोलॉजी, ये इनकी क्या कहती है? ये कहती है कि भाई प्रकृति का ज्ञान ही सच्चा ज्ञान है। प्रकृति का ज्ञान यानी कि नेचर की नॉलेज वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो knowledge of nature is true knowledge. और इन्होंने बताया है कि प्रकृति दो प्रकार की है। एक प्रकृति वो है जो कि मानव के प्रयास के बिना बनी है, मेड विदाउट ह्यूमन एफर्ट, और एक प्रकृति वो है जो कि मनुष्य को जन्म से मिली है और जिसमें उसने दखल नहीं दिया है। Man has got it by birth and in which he has not interfered. तो आप समझ सकते हैं एक मानव के प्रकार प्रयास के बिना बनी है और एक मनुष्य को जन्म से मिली है जिसमें उसने दखल नहीं दिया है। इसी को दोस्तों प्रकृति माना जाता है, नेचर। अब बात करेंगे रूसो की ज्ञान मीमांसा में। रूसो ये मानते हैं कि वही ज्ञान सत्य है जो कि स्वयं के अनुभव के द्वारा सीखा जाता है। यानी कि इन्होंने दोस्तों लर्निंग थ्रू ओन एक्सपीरियंस को ज़्यादा एम्फेसाइज किया है। ये मानते हैं कि वही नॉलेज ट्रू है जो कि आप स्वयं के अनुभव से सीखते हैं। इसके बाद अब बात करेंगे मूल्य मीमांसा यानी कि एक्सियोलॉजी। मैंने आपको पहले ही बताया तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, मूल्य एवं आचार मीमांसा। ये मानते हैं दोस्तों कि मनुष्य ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ कृति है, ठीक, जस्ट लाइक आइडियलिस्ट या फिर आप आगे जो अन्य दर्शन है वो भी दोस्तों यही मानते हैं। तो consider man as a god best creation, ठीक है ना। और लेकिन ये साथ ही साथ ये भी मानते हैं कि मनुष्य को हर प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक तथा धार्मिक नियमों से स्वतंत्र रखा जाए। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं to keep man independent from all kind of social, political and religious politician. इसके बाद हम दोस्तों बात करेंगे इनके एजुकेशनल थॉट्स के बारे में, ठीक है ना। एजुकेशनल थॉट्स इनके क्या क्या हैं, ठीक। सबसे पहला इनका थॉट है कि जो प्रकृति है वो शुद्ध है, सहज है, सुंदर है और सुखमय है, यानी कि nature is pure, simple, beautiful and happy. Okay, इसके अलावा देखिए ये कुछ इनके नियम है शैक्षिक विचार जिनको हम दोस्तों यहाँ पर समझेंगे। दूसरा इनका विचार है कि मनुष्य की प्रकृति भी स्वतंत्र, शुद्ध, सहज, सुंदर तथा सुखमय है। वह स्वतंत्रता पूर्वक रहना चाहता है, परंतु फिर भी उसका जन्मजात स्वभाव है एक दूसरे से प्यार करना, एक दूसरे का सहयोग करना तथा एक दूसरे को प्रसन्न करना, यानी कि human nature is also free, pure, natural, beautiful and happy, and he wants to live independently, but still his innate nature is to love other, cooperate with each other and make others happy. तो आप समझ सकते हैं कि ये इनके क्या है, एजुकेशनल थॉट्स है। इसके बाद ये मानते हैं दोस्तों कि जो समाज है वो कई दोषों से भरा हुआ है और प्रकृति पूर्ण रूप से शुद्ध है, यानी कि this society is full of many vices and pure in nature, मतलब कई दोष हैं यहाँ पर वाइसेस। इसके अलावा हम सही ज्ञान प्रकृति से प्राप्त करते हैं, ना कि समाज से। We can get true knowledge from nature and not from society. इसके अलावा मनुष्य की इंद्रियां ही ज्ञान का प्रवेश द्वार है, इंद्रियों द्वारा शिक्षा ही सच्ची शिक्षा है। तो ये इनके दोस्तों आपके शैक्षिक विचार है। अब बात करेंगे कि ये कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशनल यानी कि इनकी तरफ से शिक्षा का संप्रदाय क्या है। देखिए इन्होंने शिक्षा को एक नेचुरल प्रोसेस माना है जिसके द्वारा बच्चे की अंतर्निहित शक्तियों का स्वाभाविक रूप से विकास किया जाता है। बच्चे के अंदर ये मानते हैं कि इनहेरेंट पावर है और इनको आपने अगर डेवलप करना है तो नेचुरली इनको डेवलप किया जाए। सो एजुकेशन को दोस्तों इन्होंने एक नेचुरल प्रोसेस माना है। सभी बालकों को प्राकृतिक विकास के लिए उचित अवसर मिलने चाहिए, इसके लिए दोस्तों ये समर्थक थे। तो मानते हैं कि सभी बालकों को प्राकृतिक विकास यानी कि उनके नेचुरल डेवलपमेंट के लिए उचित अवसर मिलने चाहिए, यानी कि इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। इनके अकॉर्डिंग दोस्तों जो शिक्षा है वो दो प्रकार की होती है। एक होती है निषेधात्मक यानी कि नेगेटिव एजुकेशन और एक होती है सकारात्मक शिक्षा या फिर निश्चयात्मक शिक्षा। इन्होंने दोस्तों नेगेटिव एजुकेशन का ज्यादा विरोध मतलब कि समर्थन किया है, सकारात्मक शिक्षा का दोस्तों इन्होंने विरोध किया है। अब यहाँ पर समझना होगा कि सकारात्मक शिक्षा या निश्चयात्मक शिक्षा क्या है। सकारात्मक शिक्षा दोस्तों वो शिक्षा है जो कि एक्चुअली चली आ रही थी उस समय पर, यानी कि जिसमें एक बच्चे पर शिक्षा को यानी कि एक सीनियर या प्रौढ़ों के द्वारा आरोपित किया जाता है, यानी कि बाध्य किया जाता है उसको पढ़ने के लिए। लेकिन निषेधात्मक शिक्षा दोस्तों वो होती है कि जो बालक स्वयं सीखता है, प्रकृति के माध्यम से सीखता है, तो उसको निषेधात्मक शिक्षा बोला गया। स्वयं के अनुभव से दोस्तों सीख रहा है, तो ये आपकी जो शिक्षा है निषेधात्मक शिक्षा, इसका समर्थन किया था रूसो ने। सकारात्मक शिक्षा के बारे में रूसो का क्या कहना है, एक बार ये भी जान लेते हैं। मैं निश्चयात्मक शिक्षा उसे कहता हूं जो समय से पहले ही मस्तिष्क को परिपक्व बनाना चाहती है और बालक को प्रौढ़ मनुष्य के कर्तव्यों को करने का निर्देश देती है। तो आप सिंपली देख सकते हैं कि ये सकारात्मक शिक्षा का के कॉन्सेप्ट का विरोध करते थे। ये सिंपली ये कहना चाह रहे हैं कि भैया I call positive education one that tends to form mind prematurely and instruct the child in the duties that belongs to a man. तो बेसिकली ये कह रहा है कि मैं सकारात्मक शिक्षा को वो शिक्षा कहता हूँ जो समय से पहले ही मस्तिष्क को परिपक्व बनाना चाहती है। मतलब कि बच्चा है उसको पहले ही आप परिपक्व बना दिए, उसका समय नहीं आया है, और बालक को प्रौढ़ मनुष्य की जो एक मनुष्य से मतलब एक ड्यूटी एक्सपेक्ट की जाती है, तो पहले ही आप बालक से बोल रहे हैं कि एक जो बड़ा आदमी जिसकी जो ड्यूटी होती है वो करने का उसको निर्देश देती है। तो आप देख सकते हैं कि निश्चयात्मक शिक्षा का इन्होंने यहाँ पर विरोध किया है। लेकिन ये निषेधात्मक शिक्षा को समर्थन देते हैं, नेगेटिव एजुकेशन। ये मानते हैं कि बालक की प्राकृतिक शक्तियों और प्रवृत्ति के अनुसार ही शिक्षा देनी चाहिए तथा ज्ञानेंद्रियों का विकास करना ही निषेधात्मक शिक्षा का उद्देश्य है। यानी कि हर बालक है दोस्तों, उसकी अपनी प्रवृत्ति होती है, टेंडेंसीज होती हैं, उसमें कुछ नेचुरल पावर होती हैं, उनके अकॉर्डिंग ही उनको शिक्षा देनी चाहिए और उनकी दोस्तों ज्ञानेंद्रियों का विकास करें, तो वही दोस्तों निषेधात्मक शिक्षा का उद्देश्य है। So the aim of negative education is to impart education according to the child's natural power and tendency and to develop his senses. तो आप देख सकते हैं कि इनका एजुकेशन के प्रति क्या कॉन्सेप्ट है। तो निषेधात्मक शिक्षा में बेसिकली क्या है इंपॉर्टेंट कि भैया इन्होंने इंद्रिय प्रशिक्षण पर बल दिया है, यानी कि stress on training of the sense organ, and इसके अलावा पुस्तकीय ज्ञान के स्थान पर अनुभव द्वारा सीखना। ये दोस्तों निगेटिव शिक्षा के दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं। ये मानते हैं कि इंद्रिय प्रशिक्षण पर बल दीजिए और पुस्तक के ज्ञान के स्थान पे अनुभव द्वारा सीखने पर बल दें। तो learning by experience in place of books. Okay, इसके बाद ये शिक्षा के उद्देश्य भी निर्धारित करते हैं, जैसे कि इन्होंने अपने बुक एमिल में लिखा है, तो एमिल के ही अकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ पर चीजों को बताया गया है। तो देखिए विभिन्न अवस्थाओं के लिए इन्होंने विशिष्ट शैक्षिक उद्देश्य दिखे हैं, कुछ स्पेसिफिकल Educational objective for different stages, we know that कि भैया विकास की डिफरेंट डिफरेंट अवस्थाएं होती हैं। जैसे कि दोस्तों आती है पहली इन्फेंसी यानी कि शैशवावस्था। तो इन्फेंसी में दोस्तों आपके जन्म से लेके पाँच वर्ष तक की अवस्था इन्होंने मानी है, यानी कि age from birth to five years. इसमें इन्होंने माना है कि इस समय पर जो बालक है उसका मुख्य, मुख्यतः उसका शारीरिक विकास करना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर दोस्तों इन्होंने माना है कि शिक्षा का मुख्य उद्देश्य शारीरिक विकास ही होना चाहिए, ठीक है ना। बच्चे को अभी आप पढ़ाई लिखाई से दूर रखो, बेसिकली आप उसका क्या करो, आप उसका शारीरिक विकास करो। तो यहाँ पर समस्त दुष्टता निर्बलता से आती है। बालक को पहले आप सबल बनाइए जिससे वह कुछ ऐसा नहीं करेगा जो कि बुरा हो। तो आप देख सकते हैं all weakness come from the weakness, यानी कि wickedness come from the weakness, and the child should be made strong so that he will do nothing which will be made. तो आप देख सकते हैं कि इनका क्या कॉन्सेप्ट है। तो अब ये मानते हैं कि बालक को यहाँ पर खेलने कूदने सोचने समझने के काम की पूरी स्वतंत्रता दी जानी चाहिए इस एज में, ठीक। तो the child should be given complete freedom in playing, jumping, thinking and understanding. इसके बाद बाल्यावस्था की बात करते हैं। बाल्यावस्था दोस्तों क्या है, पांच से लेकर बारह वर्ष तक की अवस्था है। अब यहाँ पर ये मानते हैं कि जो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है वो बालक की ज्ञानेंद्रियों का विकास करना है, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है एजुकेशन का वो है to develop the sense of the child, यानी कि आपने सेंस ऑफ द चाइल्ड को डेवलप करना है। इसके बाद बात करेंगे किशोरावस्था की। किशोरावस्था क्या है, बारह से लेकर पंद्रह वर्ष तक की अवस्था है, जो कि बारह से लेकर पंद्रह वर्ष की अवस्था है। इसमें अब ऐसी शिक्षा देनी है जो कि बालक के व्यक्तित्व के विकास में सहायक हो, यानी कि अब आपने चाइल्ड की पर्सनालिटी को डेवलप करना है। तो पहली स्टेज में बालक का शारीरिक विकास करो, दूसरी स्टेज में इसकी ज्ञानेंद्रियों का दोस्तों विकास करो, और तीसरी स्टेज में दोस्तों आप बालक के व्यक्तित्व का विकास करेंगे, यानी कि किशोरावस्था में। अब इसके बाद दोस्तों आती है युवा अवस्था। तो पंद्रह से बीस वर्ष तक की अवस्था को दोस्तों युवा अवस्था इन्होंने बोला है। इसमें उनके शरीर, ज्ञानेंद्रियां एवं बुद्धि के विकास पर बल दिया है। मतलब कि इसमें आप ये मान के चलेंगे तीनों स्टेज पर जो इसका डेवलपमेंट हो चुका है, उसके बाद अब इनको भावात्मक विकास करना यानी कि हृदय प्रदान करना शेष है। ये इनकी डेफिनेशन है। तो ये क्या कह रहे हैं कि हमने उनके शरीर, ज्ञानेंद्रियां और बुद्धि का विकास कर लिया है, अब उसे केवल हृदय प्रदान करना शेष है। ये इनकी डेफिनेशन से पता लगता है। तो जब शैशवावस्था है, शैशवावस्था में शारीरिक विकास हो गया, बाल्यावस्था में ज्ञानेंद्रियों का विकास हो गया, इसके अलावा किशोरावस्था में इनके व्यक्तित्व का विकास हो गया, इनकी बुद्धि का विकास हो गया है, ये सब आपने कर लिया है। अब इनको इनका भावात्मक विकास करना इंपॉर्टेंट है। तो युवावस्था में इनको हृदय प्रदान करना शेष रह गया। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनकी शिक्षा के मुख्य उद्देश्य क्या है। बड़ी आसानी से आप समझेंगे। सबसे पहले है शारीरिक विकास यानी कि फिजिकल डेवलपमेंट, दूसरा है ज्ञानेंद्रियों का प्रशिक्षण यानी कि ट्रेनिंग ऑफ सेंसेस, बौद्धिक विकास करना है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट करना है, इसके अलावा भावात्मक विकास यानी कि इमोशनल डेवलपमेंट भी करना है। इसके बाद अब शिक्षा के मुख्य उद्देश्य व्यावहारिक ज्ञान प्रदान करना है, ठीक, और प्रवृत्तियों का स्वतंत्र और स्वाभाविक विकास करना है, to develop free and natural tendency. तो ये इनके मुख्य शिक्षा के दोस्तों उद्देश्य हैं। इसके बाद अब शिक्षा का पाठ्यक्रम, शिक्षा का पाठ्यक्रम भी इनके द्वारा प्रत्येक विभिन्न अवस्था के लिए विशेष पाठ्यक्रम बनाया गया, क्योंकि जैसा उद्देश्य होगा उसके अकॉर्डिंग ही पाठ्यक्रम होगा। जैसे कि पहली अवस्था क्या है, शैशवावस्था। शैशवावस्था में मुख्यतः शिक्षा का उद्देश्य है कि हमें इनका शारीरिक विकास करना है, बालकों का शारीरिक विकास करना है। तो बालक को क्या शिक्षा देनी चाहिए, क्या पाठ्यक्रम होना चाहिए, उनको खेलकूद कराओ, व्यायाम कराओ, दौड़ना है, घूमना है, प्राकृतिक पदार्थ का अवलोकन करना बताना है, ठीक है। तो चाइल्ड को एनकरेज करना है, प्ले, स्पोर्ट्स, एक्सरसाइज, रन, ठीक है ना, ऑब्जर्व नेचुरल ऑब्जेक्ट, ठीक है। इसके बाद अगला देखेंगे शैशवावस्था, इन्फेंसी, यानी कि प्राकृतिक वातावरण का अनुभव करना इत्यादि। तो आपने क्या करना है, प्राकृतिक वातावरण का अनुभव करना है। इसके बाद इस प्रकार की गतिविधियों के अवसर प्रदान करना, ठीक है, यानी कि जो भी आप गतिविधियां करवा रहे हैं इस प्रकार की गतिविधियों के उनको अवसर प्रदान करें। तो ये आपके करिकुलम में होना चाहिए जब हम बात करते हैं शैशवावस्था की। इसके बाद बाल्यावस्था, बाल्यावस्था में क्योंकि इनके ज्ञानेंद्रिय प्रशिक्षण पर बल देना है, ये इसका उद्देश्य है। तो अब देखिए बालक को पुस्तकीय ज्ञान के स्थान पर उनके अनुभव द्वारा सीखने पर बल, जिससे कि दोस्तों इनका क्या होगा, इंद्रियों का प्रशिक्षण होगा, यानी कि इंद्रियों का ट्रेनिंग होगी एक तरह से, क्योंकि स्वयं के अनुभव के द्वारा दोस्तों सीखेंगे। तो यहाँ पर आप समझते हैं कि पुस्तकीय ज्ञान के स्थान पर अनुभव द्वारा सीखने पर बल देना है। So emphasize on the child learning through experience instead of bookish knowledge. इसके अलावा पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम क्या होना चाहिए, पाठ्यक्रम होना चाहिए निषेधात्मक शिक्षा। मैंने पहले ही बोला नेगेटिव एजुकेशन को दोस्तों ये यहाँ पर एम्फेसाइज करते हैं। इसके अलावा देख सकते हैं बाल्यावस्था में जो पाठ्यक्रम है, खेलना, कूदना, तैरना, देखना, सुनना, ये सभी दोस्तों आएगा। और इसके अलावा ज्ञानेंद्रियों का स्वतंत्र प्रयोग करना, ये सब दोस्तों इसके अंतर्गत आएगा। इसके बाद बाल्यावस्था में अनुभव प्राप्त करना, बच्चे की प्रकृति, और इसके अलावा भाषा, गणित एवं भूगोल की शिक्षा देना, ये सभी बाल्यावस्था के पाठ्यक्रम के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद अब बात करेंगे किशोरावस्था की। किशोरावस्था में दोस्तों ये मानते हैं कि अब बालक को आप, आपने उसका ज्ञानेंद्रियों का प्रशिक्षण उसको दे दिया है, उसका शारीरिक रूप से विकास कर दिया है, अब उसके व्यक्तित्व का विकास करें। तो यहाँ पर देखिए क्या मानते हैं, ये कहते हैं प्राकृतिक विज्ञान की शिक्षा प्रदान करना, जिससे कि उसके भीतर अनुसंधान और आत्मशिक्षा की शक्ति बढ़े। ये दोस्तों इन्होंने किशोरावस्था का मेन करिकुलम का उद्देश्य माना है, ठीक।
तो इसमें बालक को प्रकृति विज्ञान, भाषा, गणित, लकड़ी का काम, चित्रकला, सामाजिक जीवन और व्यवसाय संबंधी शिक्षा देना इन्होंने करिकुलम में ज़्यादा इन चीज़ों को एम्फेसाइज किया है, इंपॉर्टेंस देनी है। इसके अलावा अब बात करते हैं युवावस्था। अब युवावस्था में क्या है दोस्तों कि बालक का शारीरिक विकास हो गया है, ज्ञानेंद्रियों का विकास हो चुका है और उनका पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, बुद्धि का विकास भी हो चुका है। अब उनको हमने अब उनको हमने भावात्मक रूप से विकसित करना है। तो अब यहाँ पर नैतिक और धर्म शिक्षा को विशेष महत्व देना है, special importance to moral and religious education. इसके अलावा उनको पौराणिक कथाएं भी बतानी है, सामाजिक शिक्षा देनी है, साहित्य पढ़ाना है, दर्शन आदि सभी को पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया जाए। Mythology, social education, literature, philosophy, ठीक है, इसको आपने करिकुलम में ऐड करना है। इसके अलावा करिकुलम में शारीरिक शिक्षा, संगीत, कला और काम शिक्षा को भी स्थान देना है। तो आप देख सकते हैं कि युवावस्था में क्या है। इसके अलावा दोस्तों इन्होंने शिक्षा, स्त्री शिक्षा से संबंधित भी दोस्तों अपने प्रावधान किए हैं इन्होंने। रूसो ने दोस्तों ये माना है कि स्त्री पुरुष एक जैसे नहीं है, दोनों के लिए अलग-अलग शिक्षा के प्रावधान होने चाहिए। ठीक है, जैसे कि स्त्री है तो उनको गृह कार्य की शिक्षा प्रदान की जाए। जैसे स्त्रियां हैं उनको पाक कला, सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, बच्चों का लालन पालन आदि चीजें उनको सिखाई जानी चाहिए। नाचना, गाना और ललित कलाएं भी दोस्तों उनको सिखानी चाहिए। तो ये मानते हैं कि दोस्तों जो स्त्री की शिक्षा है वो अलग होनी चाहिए, पुरुष की शिक्षा अलग होनी चाहिए। पुरुष और शिक्षा जो स्त्री है उनकी शिक्षा में अंतर होना चाहिए। स्त्री को ज्यादातर उन्होंने बोला कि इनको गृह कार्य की शिक्षा प्रदान की जाए, लाइक कुकिंग, स्विंग, ठीक है ना। तो ये आप देख सकते हैं, ये सारी चीजें दोस्तों शिक्षाएं स्त्री को देनी है, ये इनका दोस्तों कॉन्सेप्ट है। ठीक, इसके अलावा अब ये मानते हैं शिक्षण की विधियां क्या-क्या होनी चाहिए। देखिए जैसे शिक्षा के उद्देश्य होंगे उसी के अकॉर्डिंग क्या होंगे, शिक्षण विधियां भी होंगी। तो सबसे पहले स्वानुभव द्वारा सीखना यानी कि लर्निंग बाय द एक्सपीरियंस, ज्ञानेंद्रियों द्वारा शिक्षा यानी कि एजुकेशन थ्रू सेंसेस, इसके अलावा करके सीखना, करके सीखना इनका शिक्षण विधियों के मुख्य उद्देश्य हैं। अब देखिए शिक्षण विधियां जो विकसित हुई रूसो के इन कॉन्सेप्ट के आधार पर, तो देखिए रूसो के इन्हीं सिद्धांतों के आ, के आधार पर आगे चलकर कई सारी मनोवैज्ञानिक विधियां विकसित हुई। तो कौन-कौन सी मनोवैज्ञानिक विधियां हैं दोस्तों, जैसे कि इसमें पहली आती है ऑब्जर्वेशन मेथड, इसके अलावा अन्वेषण मेथड यानी कि इन्वेस्टिगेशन मेथड, इसके अलावा डाल्टन मेथड। ये सभी दोस्तों शिक्षण विधियां हैं जो कि रूसो के सिद्धांत पर आगे जाके डेवलप हुई। इसके बाद हम बात करेंगे डिसिप्लिन की। तो डिसिप्लिन के बारे में इन्होंने इनके क्या सिद्धांत है, तो रूसो ने क्या-क्या अनुशासन संबंधी विचार दिए हैं। तो देखिए इन्होंने बोला है प्राकृतिक परिणामों का सिद्धांत यानी कि लॉ ऑफ नेचर कॉन्सिक्वेंसेस। तो दोस्तों ये आपके मुक्त्यात्मक अनुशासन के समर्थक थे, यानी कि बालक को आप मुक्त रखो, उस पर किसी भी प्रकार का नियंत्रण ना रखें।
उसको प्रकृति दंड देगी तो स्वयं देगी, वो खुद के अनुभव से सीखेगा और फिर अपने आप ही उसमें डिसिप्लिन आएगा। ठीक, तो मुक्त्यात्मक अनुशासन के दोस्तों समर्थक थे, जैसे कि आदर्शवादी थे तो वे मानते थे कि प्रभावात्मक अनुशासन होना चाहिए, दमनात्मक अनुशासन होना चाहिए, आदर्शवादियों का ये है। तो यहाँ पर बालक को मुक्त रखो, उस पर किसी भी प्रकार का नियंत्रण नहीं होना चाहिए, इसको बोलते हैं प्राकृतिक परिणामों का सिद्धांत। इसके अलावा स्वतंत्रता का सिद्धांत यानी कि प्रिंसिपल ऑफ फ्रीडम, बालक अपनी स्वयं की प्रकृति के अनुसार कार्य करे और बिना किसी बाह्य बंधन के अपना विकास करे, यानी कि डिसिप्लिन ऐसा रखना है, the child should work according to his own nature and develop without any restriction. इसके बाद बात करेंगे टीचर की। टीचर को दोस्तों इन्होंने एक दोषायुक्त सामाजिक प्राणी माना है। इन्होंने माना है कि टीचर में भी कई सारे दोष होते हैं। यहाँ पर टीचर को इन्होंने गौण स्थान दिया है और शिक्षार्थी को प्रमुख स्थान दिया है। तो टीचर का जो काम है वो बेसिकली बच्चे के लिए एक प्राकृतिक पर्यावरण का निर्माण करना है, ठीक है ना। बेसिकली बालक को छोड़ देना है, बालक स्वयं सीखेगा, वो अपनी टेंडेंसी, जो उसकी प्रवृत्तियां हैं, जो उसके अंदर आंतरिक शक्तियां हैं, उसके अकॉर्डिंग वो अपने आप सीख लेगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो टीचर्स हैं, टीचर्स को इन्होंने सेकेंडरी पोजीशन दी है और जो शिक्षक है, जो शिक्षार्थी है यानी कि बालक है, उसको इन्होंने मेन पोजीशन दी है, उसको प्रमुख स्थान दिया है। इसके बाद शिक्षक को कोई निर्देश नहीं देने चाहिए, बल्कि उसे बच्चे के विकास के लिए उपयुक्त वातावरण सृजित करना चाहिए। तो बेसिकली यहाँ पर इन्होंने यही बोला है कि शिक्षक को सूचना प्रदान करने वाला नहीं होना चाहिए, उसे बच्चे के विकास के लिए एक बढ़िया एनवायरनमेंट को क्रिएट करना चाहिए। इसके बाद विद्यार्थी के लिए क्या-क्या इनके कॉन्सेप्ट है, क्या शैक्षिक अवधारणा है। बालक की शिक्षा बाल केंद्रित होनी चाहिए यानी कि चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन। इसके बाद बालक की जो कैपेसिटी है, उसकी जो अभिवृद्धि है, ग्रोथ है, उसकी नीड है, उसके अनुसार ही उसको एजुकेशन देनी चाहिए। इसके बाद बालक की प्रवृत्तियां तथा उसके विकास की अवस्थाओं के अनुसार शिक्षा को बनाने का प्रयास। तो ये तो हम इसके बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जो विकास की विभिन्न अवस्थाएं हैं उनके अनुसार ही शिक्षा को बनाने का प्रयास होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों विद्यालय। अब देखिए विद्यालय में जो उस समय पे दोस्तों विद्यालय चलते थे उसका इन्होंने विरोध किया। ये मानते थे कि विद्यालय में एक ऐसा वातावरण होना चाहिए जो पूरी तरह से नेचुरल होना चाहिए, ठीक है ना। और ये मानते थे कि समाज से दूर ले जाके कहीं विद्यालय स्थापित करनी चाहिए प्रकृति की गोद में, और वहीं पर इनके शिक्षा दी जानी चाहिए। तो यहाँ पर देख लेते हैं प्रकृति की ओर लौटो का इन्होंने नारा दिया, slogan of return to nature. प्रकृति की गोद में ही शिक्षा प्रदान करनी चाहिए और विद्यालय में बालकों को पूर्ण स्वतंत्रता देने पर इन्होंने बल दिया, उन पर किसी भी प्रकार का नियंत्रण नहीं किया जाना चाहिए। तो ये थे दोस्तों आपके रूसो के शैक्षणिक विचार और उनकी शैक्षणिक अवधारणाएं। I hope कि दोस्तों ये आपको लेसन अच्छा लगा होगा और आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से दोस्तों ये उपयोगी सिद्ध होगा। ऐसी ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care and good bye.